हेलो, आपका स्वागत है आपके अपने किचन में। तो चलिए आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी दूध की बर्फ़ी। तो इसके लिए मैंने दो कटोरी दूध लिया है और दो ही कटोरी मैंने लिया है milk powder. पहले हम इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं। गैस का फ्लेम मैंने अभी ऑन ही किया है। इसी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है। इसमें थोड़े से लम्स वगैरह हैं तो आप इसकी टेंशन ना लें। इसमें डाल रहे हैं करीब दो कटोरी नारियल का बुरादा। तो दो कटोरी दूध लिया है, दो कटोरी मैंने milk powder लिया है और दो कटोरी ही नारियल का बुरादा लिया है। इन तीनों को मिक्स कर देते हैं। जब नारियल का बुरादा हम डालेंगे तो जो milk powder से लम्स बने हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएँगे, बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। अब कर लेते हैं गैस का फ्लेम ऑन और इसी तरह से हिला लेते हैं। और इस मिठाई को बनाने में करीब बीस मिनट लगेंगी तो ये फटाफट बन के तैयार हो जाती हैं। जब घर में अचानक मेहमान आए तो आप इस मिठाई को बना के ट्राई कर सकते हैं। कोई नहीं बताएगा कि ये हमने घर पे बनाई है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो ये देखिए, ये बिल्कुल मावे की तरह दिखने लगा है। तो हम इसे इसी तरह से हिलाते रहेंगे करीब पंद्रह मिनट के लिए। तो पंद्रह से बीस मिनट में ये मिठाई है जो बन के तैयार हो जाती है। तो आप देख सकते हैं, इसे हिलाते हिलाते देखिए करीब चार से पाँच मिनट हो चुकी हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी थिक हो गया है पहले से। तो इसे मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए करीब आठ से दस मिनट हो चुकी हैं इसे इस तरह से हिलाते हिलाते पकाते पकाते। अब ले लेते हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है किशमिश। आप इसकी जगह कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट, आप कोई भी जो आपको पसंद है आप वही ड्राई फ्रूट डाल डालिए इसके अंदर। अगर आप चाहें तो कोकोनट पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में। तो इसी तरह से इसे हिलाते हुए हम पका लेते हैं। देखिए काफ़ी थिक हो गया है और अब ये जब ठंडा होगा तो ये अच्छे से जम जाएगा, तब इतना थिक हो चुका है। और करीब मेरे को बारह से पंद्रह मिनट ही लगे हैं इसे इस तरह से हिलाते हिलाते पकाने में। तो मैं दो चम्मच इसमें घी ले रही हूँ, अगर आपको पसंद है तो आप ले सकते हैं, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप घी डालें। बस मैंने दो चम्मच इसमें घी डाल दिया है।
अच्छे से मिक्स कर दिया है और गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है। गैस का फ्लेम ऑन नहीं है, अब ऑफ़ है गैस का फ्लेम। तब मैंने घी डाला था, तब ऑफ़ कर दिया था। बस दो मिनट के लिए इसे इसे इसी तरह से हिला लेते हैं ताकि जो कढ़ाई के तले में है ये डो लगे ना। तो अब ले लेते हैं एक प्लेट। आप प्लेट वगैरह कोई भी एक ग्रीस करके ले लीजिए, यानी कि थोड़ा सा घी लगा के उसे ग्रीस कर लीजिए और इसमें सारे डो को मैं निकाल लेती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने सारे डो को निकाल लिया एक प्लेट के अंदर और इस तरह से। और अब इसमें कट लगा लेते हैं। मैं इसे घंटे, एक घंटे के लिए रख देती हूँ रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए। तो आप देख सकते हैं एक के मैंने थोड़े से इसमें से कट करके पहले से निकाल लिए थे। बहुत ही अच्छी मिठाई बनके तैयार हुई है। आप ये रेसिपी एक बार बना के ट्राई ज़रूर करना। आप किसी को भी ये खिलाओगे तो कोई नहीं बता सकता कि आपने ये घर पे बनाई है। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। इससे होगा ये जब भी, भी मैं भविष्य में वीडियो डालूँगी तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आएगा। तो आप देख सकते हैं बर्फ़ी कितनी अच्छी बर्फ़ी बन के तैयार हुई है। देखने में भी बाज़ार जैसी है और खाने में भी टेस्ट बाज़ार जैसा।